नमस्कार आप देख रहे हैं डेली वर्ल टीवी मैं हुनेहा शुकला मद्रप्रदेश के हानी ट्रैप केस ने तीन राज्यों की पुलिस के होश उड़ा दिये हैं तीन राज्यों मद्रप्रदेश, महराष्टर, 36 गड़ के नेता, IAS अधिकारी और IPS अधिकारी इस हानी ट्रैप में फसे हुए हैं लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि आखिरकार हनी ट्रैप रैकेट का दाएरा इतना कैसे बढ़ गया कि तीन राज्यों के नेता, IAS अधिकारी और IPS अधिकारीों को इसकी भनक तक नहीं लग सकी चले जानते हैं क्या है यह पूरा मामला हमारे आज के इस खास वीडियो में लेकिन राज्यों में नेता और अफसर हनी ट्रैप का शिकार होते रहे और किसी को जालसाजी का पता तक नहीं लग सका जाच कर रही मंधिपरदेश की SIT टीम ने 1000 वीडियो की जाच में पाया है कि रैकेट इस काम के लिए गरीब परिवारों की लड़कियों का इस्तेमाल करता था उन्हें सरकारी नौकरी दिलाने के नाम पर VIP और IAS IPS अधिकारियों के पास भेजा जाता था बाद में उनके वीडियोज को नेताओं और अफसरों को ब्लैक मिल करने के लिए इस्तिमाल करते थे पुलिस को ये वीडियोज रैकेट चलाने वाले सदस्यों के मोबाइल फोन से मिले हैं इन वीडियोज में मध्यप्रदेश, 36 गड़ और महराश्टों के नेता और बाबू शूट किये गए हैं पुलिस ने का है कि 50 से जादा नेताओं और अफसरों को गिरोह ने अपना शिकार बनाया था जिनसे हनी ट्रैप रैकेट के सदस्य करोडों रुपेओं के साथ साथ सरकार के एहम कॉन्ट्रेक्ट्स तक अपने खाते में डलवा लिया करते थे इस रैकेट का खुलासा तब हुआ जब इंदौर मिनिसिपल कॉर्पोरेशन इंजीनियर हर्बजन सिंग ने रैकेट सदस्य उद्वारा ब्लैक मिल किये जाने की पुलिस से शिकायत की हर्बजन सिंग से रैकेट ने 3 करोड रुपे मांगे थे हर्भजन सिंग ने ब्लैक मिल करने वालों को 8 करोर रुपे का सरकारी कॉंट्रेक्ट भी दिलाया था इस रैकेट में आरती दयाल नाम की महिला का नाम सबसे उपर है पुलिस ने अब तक रैकेट चलाने के आरोप में आरती दयाल के अलावा मौनिका यादव, ओम प्रकाश कोरी, श्वेता स्वपनील जैन, श्वेता विजय जैन और बर्खा सोनी भटनागर को गिरफतार किया है स्पेशल रिपोर्ट डेली वर्ल टीवी